हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NEET 2020 stray vacancy round के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Stray Vacancy Round क्या होता है और कैसे कम नंबरों पर भी एडमिशन आपको कॉलेज में मिल जाता है, फिजिकल अपीयरेंस से इसके अंदर एडमिशन होता है, कैसे होता है, क्या प्रोसीजर होता है और ये राउंड कब इसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है, सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो अभी की अभी सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हम नियर फ्यूचर में जो भी वीडियो डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख पाएँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि NEET 2020 से जुड़ी पल पल की अपडेट हम आपको सबसे पहले देंगे। काउंसलिंग कैसे होगी, कैसे आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना है, कब कौन से जो है स्टेप्स आपको लेने हैं, कैसे आपको जो है कॉलेज प्रेफरेंस डालनी है, सब कुछ आपको अच्छे से हमारे चैनल पर हम बताएंगे। लेकिन फ़िलहाल हम जो है Stray Vacancy Round के बारे में बात करने वाले हैं। वैसे तो ये काफ़ी बाद की बात है, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स के ये कमेंट आए थे कि सर हमें जो है इसके बारे में थोड़ा सा एक बार बता दीजिए। तो देखिएगा दोस्तों, मैं आपको जो है इसके बारे में बताता हूँ। Stray Vacancy Round जो होता है दोस्तों, सबसे पहले मैं बताता हूँ कि आप जब भी काउंसलिंग स्टार्ट करेंगे तो आपका जो है वहाँ पर होता है फर्स्ट राउंड, फिर सेकंड राउंड। मोस्टली जो है दो ही राउंड होते हैं, यहीं पर जो है आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया समाप्त हो जाती है। लेकिन काफ़ी जगह जो है जैसे कि प्राइवेट कॉलेज में या फिर और जगह मॉप अप राउंड भी होता है, तो जिसको थर्ड राउंड भी बोलते हैं। तो ये तीन राउंड होते हैं दोस्तों जिसके अंदर आपको जो है कॉलेज अलॉट होते हैं। लेकिन दोस्तों जैसे ये तीनों राउंड कंप्लीट हो जाते हैं, फिर भी कॉलेज के अंदर क्या होता है दोस्तों कि सीट्स जो है खाली रह जाती है। जैसे कि मान के चलो जिसका एडमिशन हुआ उसका दो जगह एडमिशन हो रखा है, तो वो जो है उस कॉलेज से सीट छोड़ देता है और दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले लेता है, या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाती है दोस्तों, या फिर वो फीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाती है जिसके कारण वो सीट जो है वहाँ पर खाली रह जाती है। तो उस कंडीशन में क्या होता है, कॉलेज क्या करता है, Stray Vacancy Round के लिए कुछ सीट जो खाली रह जाती है उसके लिए वो फिजिकल अपीयरेंस के द्वारा जो है, फिजिकल अपीयरेंस के द्वारा जो है एडमिशन करवाता है। फिजिकल अपीयरेंस के द्वारा कैसे होता है दोस्तों देखिएगा, इसके लिए ना तो कोई ऑनलाइन सूचना आती है, कोई एक दो कॉलेज है जो ऑनलाइन सूचना डालते हैं, बाकी जो है ये कॉलेज में लिस्ट लग जाती है कि Stray Vacancy Round जैसे आज लिस्ट लगाएंगे तो कल जो है या परसों तक, मतलब एक दो दिनों का समय होता है भाई, आज लिस्ट लगी तो कल या परसों में आपका ये Stray Vacancy Round के द्वारा कॉलेज अलॉट होने होते हैं। तो ये हमको जो है कॉलेज में विजिट करके ही देखना होता है। तो आप सभी तो विजिट कर भी नहीं पाएंगे, लेकिन मेरे दोस्त है कोई इधर उधर या फिर मैं खुद भी जाता रहता हूँ, तो इनकी नॉलेज जितनी मेरे से हो सकेगी मैं आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूँगा। तो जैसे ही लिस्ट लगेगी तो मान के चलो दोस्तों, वो लिस्ट मान के चलो उन्होंने देखा कि सौ बंदों ने देख ली, सौ स्टूडेंट्स ने देखा कि भाई इसका जो है कल या परसों में Stray Vacancy Round होना है, तो सौ बच्चे वो क्या करेंगे, वो वहाँ पर प्रेजेंट रहेंगे। और अगर वो सौ बच्चे जो हैं उनके नंबर मैक्सिमम चार सौ हैं, तो दोस्तों आपकी लिस्ट जो फिजिकल अपीयरेंस की जो लिस्ट लगेगी Stray Vacancy Round की, वो 400 से ऊपर किसी भी कंडीशन में नहीं हो सकती। तो मतलब कि जो 100 बच्चे प्रेजेंट हैं उनमें से ही मेरिट लिस्ट लगेगी। और मान के चलो अगर वहाँ पे 10 सीट खाली रहती है तो 400 जो 100 बच्चे थे उनमें से टॉप 10 जो है निकाले जाएंगे और उनको जो है कॉलेज अलॉट हो जाता है। लेकिन दोस्तों Stray Vacancy Round के अंदर कुछ जो है बैक रूप से फीस ली जाती है, मतलब जहाँ पर फीस होती है उसको जो है 2 से मल्टीप्लाई भी कर दिया जाता है कई बार, कई बार 3 से मल्टीप्लाई, क्योंकि वो उनका अलग कमीशन होता है दोस्तों। तो इसलिए जो है आपको वहाँ पर थोड़ी सी फ़ीस तो ज़्यादा देनी पड़ेगी, लेकिन वो अफोर्डेबल होती है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती। वो एक तरह का कमीशन होता है जो कि डायरेक्ट वो बताएंगे भी नहीं, तो वो जो है आपको वहाँ पर, अ, कॉलेज अलॉट हो जाता है कम नंबर आने पर भी। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर 400 हो, क्या पता ये 100 में से वहाँ पर छः सौ, छः सौ नंबर वाले भी हों, लेकिन मोस्टली केसेज में क्या होता है यहाँ पर वही स्टूडेंट्स जो है उनको कॉलेज अलॉट होता है जो रेगुलर जो है विजिट करते रहते हैं कॉलेजों में। अ, मोस्टली जो है बच्चों को जानकारी नहीं होती Stray Vacancy Round की, लेकिन आप मेरे चैनल से जुड़े रहना, मैं आपको हर एक अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा। तो इस तरीके से जो आपको कम नंबर में भी कॉलेज अलॉट हो सकता है। बाकी MBBS की कट ऑफ क्या रहेगी, BAMS की कट ऑफ क्या रहेगी, BDS की कट ऑफ क्या रहेगी, इसके लिए मैंने वीडियोज़ बना रखी हैं, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर जाकर आप उनको जरूर देख लीजिएगा। और Stray Vacancy Round के बारे में अभी मैंने थोड़ा सा ब्रीफ में ही बताया है, आगे आने वाले समय में आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा और कैसे Stray Vacancy Round आपकी हेल्प कर सकता है कॉलेज अलॉट करवाने में, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आगे आने वाले मेरे सेमिनार होंगे, उनमें जो मैं अच्छे से आपको सब कुछ प्रोवाइड करवाऊंगा। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.